नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत और अभिनंदन आज आपके समक्ष एक बहुत ही खुपसूरत गाना आओगे जब तुम साजना As a token of tribute to उस्ताद राशित खांसाब जी हाँ दोस्तों 9 जन्वरी को एक बड़ी दुखत ख़बर आई राशित खांसाब हमें प्रत्यक शुरूप से छोड़ कर चले गए 55 साल की बहुत ही छोटी हुमर में तो उनकी याद है तो एक श्रधांजली स्वरूप मैं आज एक टूटोरियल आपके समक्ष लेके आया हूँ इस खोफसुरत गाने का जो की राख तिलक कामोद पर आधारित है संदीब संडिले जी की ये कंपोजिशन है और खांसाब ने क्या गया है ये हम सब जानते ही अमर हो चुका है ये गीत हमारे जुमाँ पर रहता है और उनका जो आर्ट है वो हमेशा हमारे जहन में रहेगा और हमेशा हम उनको याद करते रहेंगे ज्यादा समय ना लेते वे मैं राग तिलक कामोद का आपको ब्रीफ डिसकुशन दूँगा उसके साथ साथ हम फिर एक एक चीज जानते वे चलेंगे केरवा ताल पर ही आधारित है एफ शार्प ओरिजनल पिचे लेकिन हम इसको आज एफ पर सीखेंगे ठीक है और चौथी मात्रा इसका प्रारंबिक स्थान है वो मैं डिसकुश करूँगा ताल के सहित सो देखिए राग तिलक कामोद खमाश थाट का राग है देश अंग इसमें बहुत प्रबल है रिशब पंचम इसके वादी समवादी स्वर है वक्र कोटी का राग है देखिए तिलक कामोद की तो देखिए एक स्कूल आफ थाट ये कहता है कि दोनों निशाद का प्रयोग तिलक कामोद में होता है और एक स्कूल आफ थाट मतलब एक दृस्टी कॉंड ये के तिलक कामोद में सिर्फ शुद निशाद का प्रयोग है तो ये कंपोजिशन में संदीब जी ने दोनों निशाद का प्रयोग किया वो कहां कहां किया है आपको बतातावा मैं चलूँगा फर्स कीजिए अगर आप आलाप देखेंगे इसमें खां साब का तो उसमें उन्होंने शुद निशाद का प्रयोग किया है कैसे साब देखेंगे आप नोटेशन देख रहे हैं पूरी आप मेंबर्स कम्यूनिटी पर प्राप्त कर सकते हैं सारे मेंबर्स के लिए मैं उपलप्त करवा दूँगा तो आई होप आपको अलाप क्लियर ठीक है तो इसमें शुद निशाद का प्रयोग और जो यह देखिए अब क्या खूबसूरत अलाप चारी में जो एक गाईकी का अंग दिखा है राशित खासाम ने वो सुनते ही बनता है है कि नी अब स्थाई स्टार्ट होती है देखिए पूरे तिलक कामोत के स्वार है निपनी निसासा सासा कसानी है ना दूसरी बार में आओगे जब तुमो साजना आंग ना फूल खिलेंगे सो मामा मगरे गसानी सासा तो आओगे जब तुमो साजना अब यह जो वैरिएशन है कगसानी पहली बार में साजना साजना I hope दोनों चीज़े समाझ जारी है मामा मगरे कसानी सासा अब रचना कैसे उपर जाती है बरसेगा सावन बरसेगा सावन जूम जूम के दो दिल ऐसे मिलेंगे सो पामगरे का मामा द्धनी धा पमा पापा सापधमा अगाका पामरे पामगरे कसानी सासा आऊगे जब तुमों साजना आँगना फूर खिलेंगे वाई होप आपको यहां तक क्लियर है देखे रचना का जो उठाव है हमारे जो स्टूडेंट्स बेगिनर स्टूडेंट्स है उनके लिए बता रहा हूं चौथी मात्रा का उठाव एक, दो, तीन आओगे जब तुमों साचना यह ना वन टू थ्री आओगे जब तुमों साचना अंगना फूल खिलेंगे सरकाम गई है पामगरे का मामा धानिदा पापापा सापधा मागगा पगरे पामगरे गसानी सासा तो यह ताल के साथ अब ऐसे इसको निबा सकते नैना तेरे कजरारे है नैनों पे हम दिल हावरे है देखें सीधे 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 स्वर लगें सारे गरे रे साकरे रे नीरे नीधाधा पसा सा सा नैना तेरे कजरारे है नैनों पे हम दिल हावरे है आगे अंजाने ही तेरे नैनों ने अब गाप गरे नैनों ने यह बड़ी खुपसूरा देख वेरिशन नैनों ने वादे किये कई सारे वोई कल्यान का आंग है देखें यहाँ पे नेरे नीधाधा पसा सा सा अब रचना कैसे उड़ती है गापा पधा सांसों की ले मतम चले तो से कहें बरसेगा सावन बरसेगा सावन जूम जूम के दो दिल हैसे मिलेंगे आप देखा रहे है थोड़ी सोड़ा भूप का सार है गापा पधा गापसा था गाथा साथपा पाम गरेगा मामा समझ रहे हैं यह पहला अंतरा बीच में देखिए एक सरगाम आती है मदर सब तक से सीधा ब्यूटी इसमें क्या स्वार चुपा है तो गपोसा सारे गासा फिर साकेड अंतरा चंदा को ता को रातों में है जिन्दगी तेरे हाथों में सारे गरे रे साकरे रे नीरे नीधा धप सासा सा अना भरी बर साकों में अब देखे इए 1 अंतरा की गरेशा गोथी यहाँ से चेंज में और येस कंपारे टू फिर्स्ट्र अंतरा आ पंग्यां अब पाप गरे गरे साँ सपनों का जहाँ होगा खेला खेला बरसेगा साँ तो पाप गरे गरे साँ साँ सागा पाप गरे गरे साँ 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 अनुदर यह तो यह दो अंतरे वड़े खोप सूरत कंपोज और इसके बाद एक जो सरगम आती है वो ऐसी सरगम है कि बड़ी इमोशनल सरगम हमारे जहन में रहती है और जितने भी प्रफॉर्मिंग आर्टिस्ट है वो इस गाने को जरूर गाते हैं शो में अपने और इनफेक्ट मैं तो अपने लाइव शो में पहला गाना कहीं बार मैं आप देखिये पा को किसे गए है लुख फिर गबनी सानी पापमागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागाग अंग ना फूल खिलेंगे अंग ना फूल खिलेंगे ये दे संग साज सारे मापानी साब मार गारे सांसा अंग ना फूल खिलेंगे अंग ना फूल खिलेंगे तो इस रचना की खासियत क्या है जगाएं बहुत सारी इंप्रोवाइस करने की जूम जूम के ये ओरिजिनल जूम जूम के जूम जूम के दो दिल ऐसे मिलेंगे आओगे जब जबहुत है, तो ये देखिए हम कभी नी भूल पाएंगी रचना को राशित खासाव'll हमेशा हमारे दिलों में रहेंगे जो जस्त्त्री संगीत के जो दत्वचोण के गये ہیں जो काईकी की मिसाल देके गये है जो रियास का नमूना छोड़के गए है नमोना तो क्या पूरा एक खजाना छोड़के गए हैं हमारे लिए चैठोमरी हूँ तराने हो बड़ा ख्याल हो छोटा ख्याल हो उसको सुन सुन कर हम प्रेणना प्राप्त करते रहेंगे उनसे सीखते रहेंगे अब रत्यक शुरूफ से लॉंग लिफ दा लेजेंड और ये उनी के मैं चर्णो में समर्पित करना चाहूँगा गाने की नोटेशन मेंबर्स कमूनिटी से आप प्राप्त कर सकते हैं इस नए साल पे मैं आप सभी के लिए वेब साइट लाँच कर दी है जिस पे समय समय पर नई कोर्स लाता रहूँगा राख दरबारी के कोर्स का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में जाकर एक बार चेक जरूर कीजे कि आपको कोर्स में क्या-क्या मिल रहा है 15 वीडियोस, 15 पेडियेफ्स, एक ही राख के अंतरगत बड़ा ख्याल, छोटा ख्याल, एक ताल की बंदिश, ग्रामर, बड़े ख्याल की ताने, आलाप, सब चीजे जानने को मिलेंगी थेवरी के सहित, तो वो आप जरूर एक बार देखिए और ऐसे ही आपकी संगीत में सेवा में आता रहूंगा Om Shanti and information for online classes can also be checked after this video